Welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ। तो यहाँ पर जो केक है आज हम फिर से बनाने वाला यूनिक सा केक, यानी कि कप केक, यानी कि कप थीम वाला केक। तो ये बिल्कुल अलग तरीके से बनेगा। उससे पहले भी मैंने आप सबके साथ जो भी कप थीम के रिलेटेड जो भी केक्स आप सबके साथ शेयर किए हैं वो अलग थीम से बने और ये अलग थीम से बनेगा। तो यहाँ पे जो केक की मेजरमेंट है ये हम वन के जी का केक बना रहे हैं। तो इसके लिए कंटेनर भी मैंने वन के जी का ही यूज़ किया है। बाकी जो भी डिस्क्रिप्शन में सारी मेजरमेंट होगी केक से रिलेटेड वो मैं आपको दे दूँगी। बाकी केक्स के ऑर्डर्स तो आ रहे थे, लेकिन वीडियो अपलोड करने का मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला था क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है यहाँ पे और मुझे एकदम भी टाइम नहीं मिल रहा था कि मैं रिकॉर्ड कर पाऊँ और आप सबके साथ शेयर कर पाऊँ। इसलिए मेरी वीडियो जो थी वो स्किप हो गई, आप सबके साथ शेयर नहीं कर पाई। तो यहाँ पे सारे केक की हमने कर ली है कटिंग वन बाई वन जैसे हम करते हैं वैसे ही। और यहाँ पे ये सबसे ऊपर वाला सरफेस था केक का हमारा, जिसे हम थोड़ा सा ट्रिम कर रहे हैं और ये ना थोड़ी सी उठ गई थी ऊपर से, तो ये कभी-कभी हो जाता है, लेकिन इसकी वजह से भी ये, ये कारण है क्योंकि एक जो कंटेनर है ना, ये डॉल शेप का कंटेनर है, तो इसमें स्पेस उतनी नहीं होती है। बाकी अगर आप सब जैसे मुझे कमेंट करते हो कि मैम मेरा केक जो है ऊपर से काफ़ी ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाता है, थोड़ा फट जाता है, उसका रीज़न ये होता है कि बैटर जो है वो बहुत ज़्यादा हम डाल देते हैं कंटेनर में और कंटेनर हमारा हो जाता है छोटा, ओवर साइज़ हो जाता है बैटर, जिसकी वजह से ना उसे जगह नहीं मिलती है फूलने की और वो इतना ज़्यादा फूल जाता है ऊपर से कि वो थोड़ा सा क्रैक हो जाता है और थोड़ा ऊपर से उठ जाता है। बस ये इसका रीज़न होता है। तो हमेशा इसलिए ही अगर आप देखते हो कि मैं दो तीन सेक्शंस में बनाती हूँ केक को, एक ही कंटेनर का यूज़ करती हूँ, लेकिन दो से तीन बार जो है सेम कंटेनर को यूज़ करती हूँ केक स्पॉन्जेस बनाने के लिए, ताकि हमेशा मुझे फ्लैट शेप मिले। और अभी तक आप सबने जितने भी केक्स देखे हैं, जो भी मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं, आपको पता होगा कि हमेशा ही जो मुझे केक की जो टॉप वाली सरफेस वो फ्लैट मिलती है, कभी भी इतनी उठी हुई नहीं मिलती है। बहुत रेयर होता है कि कभी ऐसा हो, लेकिन पूरी फ्लैट मिलती है और मुझे कभी भी ट्रिमिंग नहीं करनी पड़ती है। तो लेयर बाय लेयर हम यहाँ पे करेंगे लेयरिंग, और साथ में रसमलाई का फ्लेवर है हमारे केक का। तो क्रीम जो है कस्टमर की डिमांड थी कि बहुत ज़्यादा क्रीम हमें नहीं लगानी है केक पे, कम क्रीम हम यूज़ करें और रसमलाई का भी जो केक है वो उसका फ्लेवर रखें, बल्कि बहुत ज़्यादा मीठा ना रखें। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो रसमलाई के जो चंक्स हैं वो मैं काफ़ी कम क्वांटिटी में यूज़ करी ताकि फ्लेवर भी आए और जैसा जो कस्टमर की डिमांड है उसके हिसाब से हम सारी चीज़ें फुलफ़िल कर सकें। और बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं रखना था इसलिए क्योंकि इसका जो रसमलाई का जो मिल्क है ना उसके साथ हम ऑलरेडी ब्रेड को सोक कर रहे थे, तो एक वो स्वीटनेस हो जाती है, ऊपर से जब हम मिठाई के साथ स्प्रेड करते हैं तो एक वो ज़्यादा स्वीटनेस हो जाती है। इसलिए जो है एक चीज़ को हम थोड़ा कम कर देंगे। और यहाँ पे स्पेस बहुत ज़्यादा नहीं है अगर आप देख रहे हो केक पे, तो जैसा केक की थीम है जिसके हिसाब से क्वांटिटी है सारी चीज़ें, उसके हिसाब से हमने यहाँ पे सारी चीज़ों को किया ताकि क्रीम भी ज़्यादा ना रहे।
बाकी हमेशा मैं कहती हूँ कि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो प्लीज़ प्रिकॉशंस रखिए केक का। क्रीम जो है आप अच्छे से विप्ड करके फ्रिज में रखिए, जब आपको ज़रूरत है निकालिए, उसे यूज़ कीजिए और हाफ हाफ सेक्शंस में उसे डिवाइड कर लीजिए कि लेयरिंग के लिए हाफ़ क्रीम हमें इस कंटेनर में रखनी है और जो आइसिंग पार्ट है उसके लिए हमें हाफ कंटेनर में रखनी है। तो जो आइसिंग वाले पार्ट की क्रीम है उसे आप फ्रिज में रख दीजिए ठंडा होने के लिए। जब तक आप लेयरिंग करोगे क्रीम आपकी फ्रिज में रहेगी ठंडे होने के लिए, और जब आप लेयरिंग कंप्लीट कर लोगे तो उसके बाद जो है दूसरा वाला जो क्रीम का बाउल है उसे निकाल के आइसिंग उसके साथ आप कर सकते हो। बाकी केक को एकदम अच्छे से पाँच छः घंटे तक फ्रिज में छोड़ दो ठंडा होने के लिए, ताकि एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए, पूरा सेट हो जाए। और यहाँ पे अगर आप देख रहे हो लेयरिंग हमने एकदम अच्छे से कर ली वन बाय वन। और इस वाले वीडियो की जो लिंक है इससे रिलेटेड जो और मैंने कप केक्स बनाए हैं कप थीम पे, वो सारे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। जो भी मेरे नए व्यूअर्स हैं, जो मेरे फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हैं, इस तरीके से जो है आप उस वाले वीडियोस को भी देख सकते हो कि किस तरीके से सारी चीज़ों को मैंने अरेंज किया है। तो यहाँ पे एक बोर्ड से दूसरे बोर्ड पे हम कर लेंगे लिफ्ट केक को। अगर आप देख रहे हो इस तरीके से मैंने लिफ्ट किया, उससे पहले मैंने एक यहाँ पे जो भी आप वुडन डावेल लगाना है, लॉलीपॉप स्टिक लगानी है, प्लास्टिक डावेल लगाना है, आप कुछ भी लगा सकते हो ताकि अच्छे से केक सेट रहे। तो ये देखिए दूसरे वाले बोर्ड पे हमने एकदम अच्छे से फ्लिप कर लिया। और अगर आपको लगे कि केक जो है हमारा एकदम सेंटर पे नहीं है तो आप इस तरीके से कर सकते हो। हमने कर लिया अच्छे से इसे लिफ्ट और सारी चीज़ों को एक बार हम चेक कर लेंगे। और यहाँ पे आइसिंग हम जैसे करते हैं वैसे हम करेंगे। जैसे कि मैंने कहा कि क्रीम हमें ज़्यादा नहीं लगानी है, कस्टमर की जो भी डिमांड है उसके हिसाब से। तो बहुत सारे कस्टमर्स ऐसे होते हैं जो आपके डिमांड, आपकी जो डिमांड यानी कि आपकी जो चॉइस होती है ना उसे अप्रिशिएट कर पाते हैं। लेकिन कुछ क्लाइंट्स ऐसे होते हैं ना कि जैसा उन्होंने कहा है एग्जैक्टली सेम टू सेम उन्हें वैसा चाहिए। हाँ, उन्नीस बीस का फ़र्क होगा, लेकिन जैसा उन्होंने कहा है वैसा चाहिए। आपके चेंजेस को कई बार अप्रिशिएट नहीं कर पाते। तो बहुत सारे क्लाइंट्स ऐसे होते हैं, तो जैसा वो कहते हैं ना उनके हिसाब से आप करो तो उन्हें ज़्यादा सेटिस्फेक्शन होगा कि जैसा हमने कहा हम वैसा ही, मतलब जो भी हमने जिनको केक दिया उन्होंने ऐसा बनाया। बाकी यहाँ पे आइसिंग हम अच्छे से करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि ब्रेड क्रम्स हमारे ना दिखे। लेकिन क्लाइंट से मेरी बात होगी तो उन्होंने कहा था अगर हल्का फुल्का दिखेगा कोई दिक्कत नहीं, हमें क्रीम लेस चाहिए, बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं चाहिए केक पे। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को उसके हिसाब से करेंगे। ये बर्थडे गर्ल के लिए ही केक था और जिनका बर्थडे था वो बहुत ज़्यादा बड़ी बच्ची नहीं थी, छोटी बच्ची थी, तो इसलिए उन्होंने कहा था कि क्रीम हमें कम चाहिए। तो ये सारी उनकी डिमांड्स थी। टॉप वाली सरफेस को अच्छे से क्लीन करेंगे, अगर आप देख रहे हो अच्छे से क्लीन हो गई है। यहाँ पे मैंने डाल दी चॉकलेट गनाश, और यहाँ पे जो चॉकलेट गनाश मैंने डाली है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा मैंने लिक्विड ही नहीं डाली, यानी कि बहुत ज़्यादा मतलब लिक्विड वाला पार्ट मैंने नहीं डाला, थोड़ी सी स्टिकी रखी है। और इस तरीके से स्प्रेड करने के बाद इसे मैंने अच्छे से स्विल्स के डिज़ाइन दे दिए।
और अगर आप देख रहे हो ना तो हमें इतने अच्छे से डालना, इतनी ज़्यादा बहुत पतली नहीं रखनी, इतनी स्टिकी रख, केक केक के ऊपर से जो ना गिरे ना सॉस जो भी हम बना रहे हैं। तो यहाँ पे क्लाइंट ने ये भी कहा था कि ऊपर में चोको चिप्स थोड़े से आप डाल देना, जो बिस्किट्स है उसके बगल में यानी कि साइड्स पे थोड़ी सी डेकोरेशन कर देना चोको चिप्स के साथ, क्योंकि बच्ची है। तो यहाँ पे चोको चिप्स मैंने इस तरीके से डाल दिए, दो बिस्किट्स मैंने यहाँ पे रख दिए और बिस्किट्स भी उनकी डिमांड के थे कि क्रीम वाले कोई भी बिस्किट रख देना। मेरे पास ये घर पे अवेलेबल थे क्रीम वाले बिस्किट, पिंक कलर की क्रीम थी इसके अंदर, तो मैंने इस तरीके से इसे डाल दिया। अभी डेकोरेशन बाकी है, ये सारी डेकोरेशन मैं करके इसे फ्रिज में रख रही थी और फ्रिज में रखने के बाद जो है इसे मैंने ज़्यादा नहीं, आधा घंटा रखा था फ्रिज में, जब मुझे क्लाइंट को देना था उससे पहले की ये डेकोरेशन है। उससे पहले तो मैंने आइसिंग वगैरह करके सारा पार्ट थोड़ी देर फ्रिज में रख दिया था ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे मैंने कप का हैंडल बना लिया, अगर आप देख रहे हो इस तरीके से इसे मैं हम कर लेंगे फिक्स। यू शेप का बनाना है और दोनों साइड्स पे हमने लगा ली अच्छे से स्टिक, वुडन स्टिक हमने लगा ली पतली वाली और इस तरीके से फिक्स कर दिया है हमने। दो यहाँ पे बिस्किट लगा दिए हमने। और अगर आप चाहो तो इस तरीके से भी प्रेजेंट करके दे सकते हो अपने क्लाइंट को, ये बहुत अच्छी लुक देता है। लेकिन क्लाइंट ने जो पिक्चर दिखाई थी उसमें आईज़ और स्माइली फेस बना हुआ था, तो हमें उस तरीके से ही बनाना है। बाकी यहाँ पे चोको चिप्स की भी लुक काफ़ी अच्छी आ रही थी और ऊपर में जैसे मैंने कहा कि उन्होंने कहा था क्रीम के साथ नहीं, चॉकलेट गनाश के साथ हमें ऊपर में ड्रिपिंग करके दीजिएगा आप इस तरीके से। तो यहाँ पे इस तरीके से इसे मैंने लगा दिया है अच्छे से। केक हमारा एकदम हो गया है कंप्लीट। ये केक की ओवरऑल लुक है। बाकी इस केक का जो भी प्राइस है वो मैंने सेल्फ पिकअप केक था ये वाला, उसके हिसाब से लिया। वन के जी के हमारा केक था, सारी डेकोरेशन उनकी डिमांड फुलफिल होने के हिसाब से सारी चीज़ों को लेकर इस केक का प्राइस मैंने ज़्यादा नहीं, सिर्फ सिक्स हंड्रेड लिया है। आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है आप ले सकते हो। बाकी आई होप, जैसा मैं हमेशा कहती हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, क्योंकि क्लाइंट को केक, केक का डिज़ाइन, टेस्ट, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से पसंद आई। बस इस तरीके से ही ढेर सारे कमेंट्स प्यार करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। जो डाउट्स होते हैं कमेंट सेक्शन में पूछिए, जितनी कोशिश होगी कमेंट में या फिर वीडियो के थ्रू आप सबके एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूँगी। Thanks for watching.